मुख्यमंत्री नितीश कुमार अब से कुछी देर में निकलने वाले हैं तस्वीर देखिए यहां पर तमाम सुरक्षा कर्मी आप पहले मुख्यमंत्री के निकलने से पहले यहां पर परेड कर रहे हैं तस्वीर जो है वो एक अने मार्ग की है जहां पर मुख्यमंत्री नितीश कुमार आप से कुछ देर में निकलने वाले हैं उससे पहले जो है यहां पर सुरक्षा कर्मियों के द्वारा परेड किया जा रहा है तमाम देखिए तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं एक अने मार्ग की जहां पर मुख्यमंत्री नितीश कुमार तमाम देखिए बड़ी तस्वीर मुख्यमंत्री नितीश कुमार विधायकों के साथ अपने बाहन में बैठकर राजभवन के लिए निकल रहे हैं यह तस्वीर आप देख सकते हैं किस प्रकार से नितीश कुमार के सुरक्षा कर्मी पैदर चल रहे हैं मुख्यमंत्री नितीश कुमार विधायकों के लिए प्रस्थान करने वाले हैं महागटबंदं सरकार की कुछी मिंटे रह गई है जिसके बाद आप नितीश कुमार महागटबंदं सरकार का इस्तिफा कर देङे यह प्रकार मुंक्य मंत्र नितीश कुमार निकल रहा है किस प्रकार से मुंक्य मंत्री नितीश कुमार का जो है वो राज इंटरी कर रहा है ये बड़ी तस्वीर, ये बिहार के सियासत के सबसे बड़ी तस्वीर मुख्यमंत्री नितीश कुमार राजभवन के लिए प्रस्थान कर रहे हैं, नितीश कुमार इस्तिफा देने के लिए राजभवन इंट्री कर रहे हैं, किसी भी हालत में मीडिया कर्मी से वो बातचित नहीं कर पाएंगे पूरी तरीके से सुरक्षा का बुक्ता इंतजाम कर दिया गया है गेट पर भी कोई खड़ा नहीं रहे सकता है नितीश कुमार राजभवन पहुच गए महाकटबंदन सरकार की समाप्ति के लिए नितीश राजभवन जो है वो पहुच चुके हैं अब बि नितीश इस्तिफा देकर फिर से एक नहीं सरकार बनाएंगे और वो सरकार इंडिये की होगी बिहार में एक बार फिर डबल इंजन की सरकार चलने वाली है और साफ तस्वीरे हो गई है कि मुख्यमंत्री नितिश कुमार पहुंच चुके है राजभवन राजभवन में इस्तिफा देंगे सरकार बनाने का दावापेस करेंगे और उसके साथ ही आज शाम में चार बज़े सपत गरहन जो है शमारो भी रखा गया है तो यह पूरी तस्वीर देखे मुख्यमंत्री नितिश कुमार जो है राजभवन पहुंच गए हैं बड़ी तस्वीर आपने देखी है कि इस प्रकार से मुख्यमंत्री नितिश कुमार अब तक की सबसे बड़ी खबार बिहार में महागडबंदन सरकार का अल्टिमेटम समाप्थ और अब जो है वो बिहार में लगतार जो सियासी दावपेश था वो खत्म हुआ और महागडबंदन सरकार यही पर समाप्थ होती है तो तस्वीरे आप देख रहे थे सहयोगी नरुतम के साथ मैरन्यन सिंग